हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Aditya Thakur fitness YouTube channel में। और आज मैं आपको दिखा रहा हूँ वो supplements जो मैंने कुछ पिछले कुछ महीनों से यूज़ किए हैं और जो मैंने कुछ आगे मंगा लिए हैं यूज़ करने के लिए। तो देखिए, देखते हैं कि क्या क्या supplement है मेरे पास। तो आपको ये दिख रहा होगा, और ये तो अभी खुला भी नहीं है, और ये है एक वेट गेनर, ठीक है। तो ये देखिए आप, इसकी सील अभी भी लगी है, तो अभी भी खुला नहीं है। तो ये वेट गेनर, इसके नीचे जो है वो I think whey protein है, और ये whey protein है कॉन्सेंट्रेट वाला, और चॉकलेट फ्लेवर का ही होगा। तो ये रिच मिल्क चॉकलेट वाली जो फ्लेवर है। और उसके बाद ये जो है ये रॉ है, और रॉ के बारे में बात बता दूं, मेरे पास पीछे भी कुछ रॉ रखे हैं, एक ये और एक इसके नीचे एक और है डब्बा सेम यही। देखिए मैं दिखाता हूँ, ये और ये दोनों चीज़ें रॉ हैं। और पिछले टाइम मैंने रॉ का ही ज़्यादा यूज़ किया था, और ये दोनों चीज़ें जो कि मैं यूज़ कर चुका हूँ। और ये muscleblaze M B burner pro, और ये fat burner है। और fat burner मोस्टली कैफ़ीन होती है, caffeine and green tea extract जो होता है, तो ये वही है। अब इसके कुछ कैप्सूल्स बची हुई हैं, और इसके अलावा मेरे पास एक ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट का अलग से है, और उसको मैंने अब तक खोला भी नहीं है, वो यहाँ पर नहीं रखा है मैंने। और ये आप देख सकते हो, ये मिल्क थिसल, मेरा फेवरेट लीवर सपोर्ट। जब भी आप bulking साइकिल पे होते हो, आप खाना अच्छे से खाते हो, तो उसके लिए ये है कि लीवर सपोर्ट आपको कुछ ना कुछ चाहिए होता है। तो मेरे दो फेवरेट हैं, एक लिव फिफ्टी टू जो सबको जानते हैं, live fifty to D S, और एक ये मिल्क थिसल। इसमें मैंने एक वीडियो बनाई थी, आप चाहोगे तो आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर यहाँ पर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, आप जाके वो वीडियो देख सकते हो लीवर डिटॉक्सीफाई करने के लिए। तो इसके अलावा एक ये आप देख रहे होगे जो मेरा जो मुझको सबसे ज़्यादा पसंद है, और उनमें है ये ये है वे गोल्ड muscleblaze का, और ये है vanilla flavour. Guys vanilla flavour मैंने फ्लेवर मैंने मंगाए थे एक साथ दो, फिर मैंने एक बाद में मंगाया। तो वनीला फ्लेवर के बारे में मैं कहूँगा यदि तो यदि आप इसको पानी मिलाते हो, जब इनका muscleblaze की जहाँ तक बात है, तो ये बहुत ही थिक, बहुत ही ज़्यादा थिक होता है, यानी इसमें इमल्सीफायर इन्होंने शायद ज़्यादा मिलाया है, तो काफ़ी थिक टेक्सचर आता है इसका, कई लोगों को पसंद आएगा। लेकिन इसमें लम्स की भी जो मुझको लगा कि लम्स थोड़े ज़्यादा पड़ते हैं। इसके अलावा इसको यदि आप जैसे फूड में मिला सकते हो, उसमें आपको बहुत अच्छा टेस्ट देता है, चाहे आप इसको आइसक्रीम में मिला लो, चाहे आप इसको खीर बनाओ उसमें मिला लो, तो ये बहुत अच्छा टेस्ट देता है उसमें। लेकिन मैं इसको अब दोबारा नहीं मंगाऊंगा क्योंकि मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, इससे मुझे कुछ ज़्यादा अच्छी चीज़ें जो मुझको अच्छी लगी। तो ये ये गैस omega three है। अब omega three की कैप्सूल्स बहुत ही ज़रूरी होती है और बहुत ही हेल्दी होती है। आप इसको देख रहे होगे, ये omega three crystal clear one gram की एक कैप्सूल है। और ये इसका मेरे पास एक और डब्बा रखा है जो कि खुला नहीं है अभी। और ये गाइस कुछ चीज़ें जो डिटॉक्सीफाई करने के लिए आपको बॉडी के लिए ज़रूरी, साथ में ये जॉइंट सपोर्ट के लिए बहुत हेल्प करता है। कुछ चीज़ें आपको इतनी महंगी नहीं मिलती लेकिन बहुत काम आती, और सबको पता है protein पाउडर कितना महंगा मिलता है। तो गाइस यदि आपको ये सब दिख रहा है, आप काउंट करके मेरे को बताना कि आपने कितना काउंट किया है, कि एक्चुअली में इसकी कितनी कॉस्ट आई है और कितना मैंने स्पेंड किया है। ये क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट और इसका क्रिया प्रो भी मैंने मंगाया था, उसका डब्बा मेरे पास अभी शायद नहीं है।
तो पहले ही क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट था, लेकिन अब इसमें क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट नहीं है, बल्कि इसमें जो है वो एज it is की क्रिएटिन है। एज it is की मैंने करीब एक दो डब्बे मंगाए थे, जिसका मैंने रिव्यू नहीं कर पाया क्योंकि वो जो होता है पैकेट में आता है तो उसको मुझे डिब्बों में डालना पड़ता। तो जैसे कि अभी मैंने रॉ में डाला था तो वो जो muscleblaze का रॉ ख़त्म हो गया था, उसकी जगह मैंने उसको एज it is का डाला है और मैंने दोनों यूज़ किए हैं तो दोनों ही मुझको अच्छे लगे। एज it is के साथ बात ये है कि एज it is का टेस्ट थोड़ा muscleblaze से एक स्टेप डाउन है, लेकिन एज it is के साथ एक ये फ़ायदा है कि आपको उतना लम्स नहीं पड़ते। वैसे आप जो रॉ आ रहा है muscleblaze का उसमें भी लम्स की प्रॉब्लम कम है, बहुत कम है, क्योंकि इमल्सीफायर ना होने की वजह से शायद लम्स नहीं पड़ते होंगे। अब इमल्सीफायर क्या मैं आपको बताऊंगा कभी कि आपके protein में क्या क्या चीज़ें मिली होती हैं। तो उसके बाद ये आप यहाँ पे देख सकते हो, और ये अगेन एक रॉ, ठीक है, इसको मैं यूज़ कर चुका हूँ, ये वो रॉ है। और यहाँ पर लाइनअप से लगे हुए हैं, ये आप देख ही सकते हो कि क्या क्या है। और रॉ whey protein है, कुछ बेसिकली रॉ काफ़ी होंगे। और ये जो अभी मेरा चल रहा है, जिसको मैंने अभी रिसेंटली मंगाया था, वो है muscleblaze वे गोल्ड का रिच मिल्क चॉकलेट। और वे गोल्ड बहुत पॉपुलर है गाइस, muscleblaze ने सबसे ज़्यादा वे गोल्ड का ऐड किया है, देख सकते हो कि आप। अभी ये काफ़ी ज़्यादा है, अभी बहुत कम खाली हुआ है। ये एक आइसोलेट protein है और इसमें मोस्टली तीस परसेंट डिस्काउंट होता है गाइस। जब तीस परसेंट डिस्काउंट हो तभी आप खरीदिएगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि कोई भी डिस्काउंट छोड़ने लायक होता है। जो भी चीज़ें मैंने खरीदी मोस्टली डिस्काउंट पे ही खरीदी, या मेरे जो डीलर है उसने जब भी डिस्काउंट दिया तो मैंने खरीदी। ये रॉ whey protein देख सकते हो आप, इसके नीचे जो आपको दिख रहा है वो भी वे गोल्ड है, लेकिन वो क्या है कि वो कैफ़े मोचा फ्लेवर है या कैपेचिनो होगा ये, हाँ कैपेचिनो फ्लेवर है ये। तो गैस मेरे को ये फ्लेवर अच्छा लगा और ये मेरे को ये फ्लेवर muscleblaze का जो है वो सबसे अच्छा लगा। एक कैपेचिनो है ये और एक कैफ़े मोचा जो फ्लेवर है, वो दोनों फ्लेवर मेरे को बहुत अच्छे लगे। तो यदि अब मेरे को नेक्स्ट टाइम वे गोल्ड मंगाना होगा तो मैं इसी फ्लेवर का मंगाऊंगा। और जो मेरे को जब मैं ओट्स में कभी मिलाता था तो ओट्स में मिलाने के लिए ये उतना अच्छा नहीं काम करता जितना अच्छा चॉकलेट वाला लगता है मेरे को। और उसके अलावा हाँ, कैफ़े मोचा भी बहुत अच्छा लगता था आप ओट्स में यदि मिला के खाते हो तो, और यदि आप ऐसे खाली दूध पीते हो तो उसके लिए ये फ्लेवर सब बहुत अच्छे हैं। और इसके अलावा यह नीचे लगा होगा, उनमें से शायद एक रॉ होगा और एक वेट गेनर होगा। तो जो वेट गेनर है ये पाँच किलो का मैंने मंगाया था। तो गैस वेट गेनर आपको बड़े लेवल में ही मंगाना है यदि आपको ज़रूरत है वेट गेनर की। अभी मेरे को ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और इसमें एक किलो इसमें बचा हुआ है और एक किलो ये आप देख रहे हो, इसको अभी खोली नहीं है इसकी सील, तो ये बचा हुआ है। तो ये दो किलो है, ये मेरे सफिशिएंट है, मैं ज़्यादा वेट गेनर यूज़ नहीं करता। बेसिकली यदि मैंने कोई कटिंग साइकिल की है तो उसके बाद, अब साइकिल मतलब वो मत समझ लेना, तो कटिंग मैंने की है तो कटिंग के बाद जब मैं bulking में आता हूँ तो bulking के लिए मेरे को स्टार्टिंग के कुछ दिन एक पुश चाहिए होता है, तो उसके लिए मैं इसका यूज़ करता हूँ। दूसरी बात ये, यदि आप जिम से आते हो तो मेरे हिसाब से आप वेट गेनर लो, ज़्यादा सही है जिम से तुरंत बाद। क्यों? क्योंकि वेट गेनर में डेक्सट्रोज, माल्टोज इस टाइप की चीज़ें होती हैं जो सिंपल शुगर्स हैं बेसिकली, और कुछ protein भी होता है, तो वो आपके इंसुलिन स्पाइक करते हैं। तो इंसुलिन जब स्पाइक होता है तो न्यूट्रिएंट्स बॉडी में अच्छे से मसल्स में जाते हैं। लेकिन इसका टाइम इंपॉर्टेंट है गाइस। यदि आप जल्दी फैट you फैट आपको जल्दी आपको आ जाता है तो मसल, मैं ये कहूँगा कि आप ज़रा दूर रहो वेट गेनर mass gainer से। यदि ऐसा नहीं है, यदि आपको बहुत मुश्किल होती है वेट पुट ऑन करने में तो आप mass gainer ले सकते हो और उसमें भी protein मिल जाएगा आपको, आप एक protein भी साथ में चला सकते हो। उसके अलावा जो अभी आपको दिख रहा है, ये जो सबसे ज़्यादा मुझे अब मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये myprotein का है और ये है चॉकलेट ब्राउनी फ्लेवर। ये पाँच किलो का है। इसकी मैंने आपको अनबॉक्सिंग वीडियो दिखाई थी, आप यहाँ पर आई लिंक में जाकर देख सकते हो। आई बटन में आप क्लिक करोगे तो आपको इसकी अनबॉक्सिंग दिख जाएगी। और ये इसका टेस्ट मेरे को बहुत बढ़िया लगा और टेस्ट के मामले में ये बहुत बढ़िया है। ये यू के का ब्रांड है और ये सारे इंडियन ब्रांड्स हैं। तो कंपैरिजन की बात मैं करूँ यदि, तो मैं कंपैरिजन नहीं करना चाहता, आप लोग चाहते हो कि कंपैरिजन हो जाए तो एक्चुअली ये चीज़ अच्छी है, ये आप कह सकते हो myprotein एक बढ़िया ब्रांड है, लेकिन इसके लिए आपको वेट बहुत करना पड़ता है, बहुत वेट, एक महीने का लगभग आपको वेट करना पड़ जाता है, तो ये थोड़ा ज़्यादा पड़ जाता है। बाकी muscleblaze भी अच्छा है, आपके अफोर्ड, आप यदि अफोर्ड कर सकते हो तो ये दोनों का रेट एक ही पड़ता है। गाइस myprotein के साथ यदि आप जाना है तो मैं तो ये कहूँगा कि आप पाँच किलो के ही किसी supplement के साथ जाओ, क्योंकि उसमें आपको अच्छा रेट मिल जाता है। यदि आपको इसको ख़रीदना है, यदि आपको या फिर muscleblaze खरीदना है, तो दोनों के लिए मैं अलग अलग एक लिंक दे दूँगा। मैं रेफरल कोड का जब आप यूज़ करोगे तो आपको दोनों जगह ही डिस्काउंट मिल जाएगा, बहुत फ़ायदा होगा उससे आपको। तो आप जो भी चीज़ लेना चाहते हो वो आप ले सकते हो। तो गाइस वीडियो आपको कैसी लगी आप मेरे को ज़रूर बताना। ये सब कितने के पड़े होंगे ये एक अप्रॉक्सीमेटली बता सकते हो तो बताना, और मैं इसको इंस्टाग्राम में फॉलो करना चाहूँ तो कर सकते हो। इसके अलावा इतने ही नहीं है, कुछ तो एज it is के जो थे पैकेट वो चले गए, कुछ एक दो डब्बे और रखे हैं पता नहीं कहाँ, और कुछ मैंने एक दो डब्बे लोगों को दे दिए। तो ये सब चीज़ें मैंने मोस्टली इंडियन यूज़ की, वो भी रॉ। और मैं रॉ यूज़ क्यों करता हूँ, क्योंकि रॉ काम करता है, उतना वैसा शायद काम नहीं करता, कई लोगों को ये लगता है, लेकिन यदि आप एंजाइम खुद से मिला लेते हो तो रॉ से आपके पैसे बच जाते हैं गैस, और ये इंपॉर्टेंट है आपके पैसे बचाना। रॉ supplement लीजिए, आप एक एंजाइम लीजिए, अरिस्टो एंजाइम हो गया, यूनी एंजाइम हो गया, बहुत सारे एंजाइम की बोतल आती है, आप फाइव एम एल एंजाइम उसमें मिला लीजिए अपने तीस पैंतीस चालीस ग्राम जो भी आपकी सर्विंग लेते हो आप, और उसमें मिला लोगे तो वो डाइजेस्ट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, बिना मिला भी डाइजेस्ट हो जाएगा। आपका डाइजेशन सिस्टम में खुद एंजाइम होते हैं, वो डाइजेस्ट कर लेता है। ये बात कह लेने की है कि आप डाइजेस्ट नहीं कर सकते रॉ protein, बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ नहीं। protein से गाइस कोई चमत्कार नहीं होता, protein सिंथेसिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि आपकी protein सिंथेसिस आपके हार्मोनल बैलेंस पे डिपेंड करती है कि आपके हार्मोन्स किस तरीके से उसको काम करते हैं, आपका डी एन ए मेकअप कैसा है मसल्स को बनाने के लिए, कितनी ज़्यादा मसल बना सकते हो, ये जेनेटिक्स पे ज़्यादा डिपेंड करता है बजाय किसी supplements के। तो यदि आपके जेनेटिक्स अच्छे हैं तो तो आप खाना खा के भी बना सकते हो। हाँ, लेकिन ये भी फूड supplement है, ये कुछ अलग चीज़ें नहीं हैं, ये सब उनके लिए ज़्यादा ज़रूरत है जो वेजिटेरियन होते हैं उनसे भी ज़्यादा, और वीगन की मैं बात नहीं करूँगा यहाँ पर। तो जो वेजिटेरियंस हैं उनके लिए ये चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो लोग नॉन वेजिटेरियन जो डेली बेसिस पर नॉन वेज खा सकते हैं उनके लिए तो गाइस कोई ज़रूरत ही नहीं है, ना उनको क्रिएटिन की ज़रूरत है, ना उनको whey protein की ज़रूरत है, उनको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। यदि वो बहुत ज़्यादा बिग इंडिविजुअल हैं तो बात अलग है, वरना उनको मोस्टली ज़रूरत नहीं होती क्योंकि उनका सफिशिएंट protein मिल जाता है। तो गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में मुझको बताइएगा, इंस्टाग्राम में मुझको फॉलो कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.